हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। गाइज, सबसे पहले मैं आपको इस चैनल के माध्यम से ये बता देना चाहता हूँ कि आज का जो वीडियो है वो पाषाण काल का ही सेकंड सेट है और सेकंड सेट में आज हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि जो पिछले वर्ष जितने भी क्वेश्चंस आए हैं, लगभग ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं और उस दृष्टिकोण से आपका ये सेट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर आपको यह सेट हमारा अच्छा लगेगा तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके सदस्य बने और हम लोग चलिए शुरू करते हैं आज का सेट। तो क्वेश्चन नंबर वन जैसा कि आपके स्क्रीन में दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर वन है, ताम्रपाषाण युग के किस स्थल से किले बंद बस्ती का साक्ष्य मिला है जो खाई से घिरी हुई थी? तो गाइज इसमें जो ऑप्शन है आपके बीच में दिख रहा है, ऑप्शन ए है सोनार गांव, ऑप्शन बी है इनाम गांव और ऑप्शन सी है गिलुंद और ऑप्शन डी है प्रभास। तो गाइज इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा, मैं आज एनालिसिस नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, तो मैं चाहूँगा कि उसको जल्दी से जल्दी शॉर्ट वीडियो बनाया जाए। और अगर आपको एनालिसिस वाला वीडियो देखना है तो प्लीज़ आप लेक्चर के वीडियोज़ को देखें जो डिस्क्रिप्शन में डाले गए हैं, उनके लिंक डाले गए हैं। तो गाइज जो इसका आंसर जो हो जाएगा वन का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वन का सी, गिलुंद, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप इसको गिलुंद को टिक करेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन से, किस ताम्रपाषाणिक स्थल से पत्थर के फलकों का साक्ष्य मिले हैं? ऑप्शन ए है बालाथल, ऑप्शन बी है ब्रह्मगिरी, ऑप्शन सी है प्रभास और ऑप्शन डी है मालवा। तो गाइज क्वेश्चन नंबर टू का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Balathal, option number A, option number A हो जाएगा बालाथल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, दक्षिण भारतीय महापाषाण काल में कब्रों से कौन कौन से वस्तुओं की प्राप्ति हुई है? ऑप्शन ए है लोहे के औजार, ऑप्शन बी है घोड़े की कंकाल, ऑप्शन सी है पत्थर के गहने और ऑप्शन डी है ये सभी। तो गाइज इसमें जो हमारा आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ये सभी, ये सारे के सारे प्रमाण हमें मिले हैं दक्षिण भारतीय महापाषाण काल में कब्रों से ये सारे के सारे प्रमाण मिले हैं। जो कब्र में जो दफनाए जाते थे ना लोग, तो लोगों के साथ में लोहे के औजार, घोड़े के कंकाल और पत्थर व सोने के गहने भी दफन किए जाते थे। जैसे कि हम लोग देखते हैं मिस्र की सभ्यता में इस तरह का भी प्रमाण मिलता है। गाइस क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर हम लोग बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपके स्क्रीन में, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो गाइज इसमें ध्यान दोगे, इसमें नहीं पूछ रहा है कि कौन सा मिला हुआ नहीं है। जो साक्ष्य दिया हुआ है लेफ्ट साइड और उसका जो राइट साइड जो ब्लैक कलर से दिया हुआ है वो हमारा नहीं मिलने का प्रमाण बता रहा है। तो हम लोग चलिए अभी देखते हैं कि कौन सा नहीं मिला हुआ है। तो गाइज इसमें ऑप्शन नंबर ए है सर्वप्रथम मानव द्वारा उपयोग की गई धातु, यहाँ पर किया गया हो गया है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है, इसमें होगा की गई धातु, तो वो तांबा था।
तांबा हमारा सही हो जाता है। ऑप्शन बी है आहार संस्कृति से हमारे काले तथा लाल मृदभांड के प्रमाण मिले, ये भी सही है। और ऑप्शन सी है कैथा संस्कृति जिसमें स्टेटाइट तथा कार्नेलियन का मनका प्राप्त हुआ, ये भी सही है। तो हम लोग देखते हैं इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि डी जो है हमारा वो यहाँ पर आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा सुमेलित नहीं है, नेवासा से मालवा संस्कृति बिलोंग नहीं करता है। तो गाइज हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर। किस संस्कृति से शवदानों के साथ बर्तन की वस्तुओं का प्रमाण मिले हैं? यानी कि जो कब्र में जो दफनाए जाते थे डेड बॉडी, उसके साथ में बर्तन की वस्तुएं का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो इसमें ऑप्शन जो है आपके बीच में मालवा की संस्कृति, ऑप्शन बी है झुकर संस्कृति, और ऑप्शन सी है झागर संस्कृति, और ऑप्शन डी है कैथा संस्कृति। तो गाइज क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मालवा की संस्कृति। मालवा की संस्कृति आप ध्यान रखोगे, मालवा की संस्कृति हमारा आंसर हो जाएगा, मालवा की संस्कृति। गाइस क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। किस संस्कृति से बच्चों को बड़ी संख्या में दफनाए जाने के साक्ष्य मिले हैं? गाइस इसमें जो क्वेश्चंस है कि बच्चों के बड़ी संख्या, मतलब जो छोटे बच्चे थे उनको दफनाने का बहुत बड़ा साक्ष्य मिला है, वो कौन कौन सा है? तो आपके बीच में ऑप्शन है जौरवे की संस्कृति, ऑप्शन बी है झुकर संस्कृति, ऑप्शन सी है मालवा की संस्कृति, और ऑप्शन डी है नर्मदा की संस्कृति। तो गाइज इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्स नंबर का आंसर है वो है जौरवे की संस्कृति। आप इस चीज़ को ध्यान में रखोगे, Jorwe is the right answer. उसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। आहार संस्कृति का निवास किस क्षेत्र में हुआ है? आहार संस्कृति जो था वो किस क्षेत्र में हुआ है? तो गाइज इसका जो ऑप्शन दिया हुआ है आप देख लीजिए। ऑप्शन ए है उत्तर पूर्वी राजस्थान में, ऑप्शन बी है दक्षिण पूर्वी राजस्थान में, ऑप्शन सी है उत्तर पूर्वी पंजाब में, और ऑप्शन डी है दक्षिण पूर्वी कश्मीर में। तो गाइज इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का वो हो जाएगा दक्षिण पूर्वी राजस्थान में। दक्षिण पूर्वी राजस्थान यानी कि option number B is right. तो इसका हम लोग देखते हैं कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान में ये आप देख लो ना, जैसे ये हो गया हमारा नॉर्थ, ये हो गया हमारा साउथ, ये हमारा ईस्ट और ये हमारा वेस्ट। तो दक्षिण पूर्वी ये हमारा राजस्थान का मैं सिर्फ मैप के बारे में बता रहा हूँ। तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान कौन सा हो जाएगा? तो हमारा ये दक्षिण में भी है और ये पूरब में भी। तो ये क्षेत्र जो हो जाएगा हमारा, इससे हमारा ज़्यादातर प्रमाण मिले हैं। अब गाइस हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, चूल्हे तथा विशाल कच्ची मिट्टी के मकान का साक्ष्य किस ताम्रपाषाणिक संस्कृति से मिला है? गाइज इसका जो ऑप्शन है फिर से है जौरवे संस्कृति, ऑप्शन बी है झुकर संस्कृति, ऑप्शन सी है बनास संस्कृति और ऑप्शन डी है मद्रास संस्कृति। तो इसका जो आंसर हो जाएगा चूल्हे और विशाल कच्ची मिट्टी मकान, यानी मिट्टी के जो मकान मिलते हैं और चूल्हे का जो प्रमाण मिलता है वो हमारा कहाँ से मिलता है? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फिर से जौरवे की संस्कृति। जौरवे की संस्कृति हमारा राइट हो जाएगा। और इसी को आप लोग टिक करोगे। हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित को क्रमिक रूप से सजाइए, यानी कि इसमें जो है वो क्रम के अनुसार से सजाना है। गाइस ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसी तरह से कूट वाले क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा अभी कॉम्पिटिशन्स में आने लगे, इसलिए आप लोग इसको ध्यान में रखोगे। तो पहला नंबर में जो दिया है ये महापाषाण काल दिया है, दूसरा में ताम्रपाषाण काल दिया, और तीसरा में नवपाषाण काल, और चौथा में मध्य पाषाण काल। तो गाइस अगर हम लोग देखते हैं तो जो काल था वो पहला जो काल था हमारा वो था पूरा पाषाण काल, दूसरा जो था हमारा मध्य पाषाण काल, तीसरा था नव पाषाण काल, और चौथा था हमारा ताम्र पाषाण काल, और पांचवा था हमारा महापाषाण काल। तो गाइस अगर हम लोग देखते हैं इसमें तो पूरा पाषाण काल तो दिया नहीं है, तो मध्य पाषाण काल होगा पहले, उसके बाद नौ पाषाण काल होगा, और उसके बाद ताम्र पाषाण काल और एक महापाषाण काल, यानी कि चार तीन दो एक। तो चार तीन दो एक का कौन सा हमारा है, तो ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा है, तो बी हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रागैतिहासिक स्थल बड़े परिणाम में लघु पाषाण उपकरणों में उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन ए है आदमगढ़, ऑप्शन बी है बागौर, ऑप्शन सी है नलगोंडा, और ऑप्शन डी है संगन कल्लू। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा गाइस, टेन नंबर का जो आंसर है वो हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा, संगन कल्लू। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे, Sangankallu is the right answer. Next question की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नौपाषाणिक पुरातात्विक स्थल राख के टीलों के लिए नहीं जाना जाता है? यहाँ पर पूछ रहा है गाइस, यहाँ ध्यान दोगे, नहीं जाना जाता है, यहाँ नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं बहुत कम लोगों को दिखता है और इसलिए वो गलती कर बैठते हैं, इसलिए यहाँ नहीं पूछ रहा है। तो हमारा नहीं कहाँ से प्रमाण नहीं मिलते हैं, तो वो था हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर जो हो जाएगा हमारा डी हो जाएगा, Burzahom. Burzahom is the right answer. Next question की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, भारतीय उपमहाद्वीप में आखेट एवं भोजन संग्रह की अवस्था से पशुपालन एवं कृषि की अवस्था में परिवर्तन के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन ए है अंजीरा से, ऑप्शन बी है दम सदात से, ऑप्शन सी है किले गुल मोहम्मद से, और ऑप्शन डी है मेहरगढ़ से। तो गाइज इसका जो आंसर हो जाएगा बारह का हमारा हो जाएगा Mehrgarh. Mehrgarh is the famous place, ये पुरातात्विक स्थल को लेकर बहुत ही ज़्यादा फेमस है, इसलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मेहरगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन नौपाषाणिक स्थल नहीं है? तो इसमें जो पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन नौपाषाणिक स्थल नहीं है, तो आप इसमें जो ऑप्शन देख रहे हैं, ऑप्शन ए है ब्रह्मगिरी, ऑप्शन बी है संगनकल्लू, ऑप्शन सी है अरिकमेडु और ऑप्शन डी है पिकिलहाल। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, और C option is the right answer. इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे। अरिकमेडु निम्नलिखित में से नौपाषाणिक स्थल में से में नहीं था, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से किन स्थलों पर मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं? गाइस इसमें जो ध्यान दोगे उसमें है मध्य पाषाण काल पूछ रहा है और पशुपालन। तो इसमें जो आपका नंबर सीरियल दिया हुआ है, आदमगढ़ है, बगौर है, लोटेश्वर है और रतनपुर है। तो कूट जो हमारा मिलाना है उसमें आप देखोगे ऑप्शन ए में दिया हुआ है एक और दो, यानी आदमगढ़ और बगौर, और ऑप्शन बी है दो और तीन, यानी बगौर और लोटेश्वर, और ऑप्शन सी है एक दो और तीन, यानी कि आदमगढ़, बगौर, लोटेश्वर, और ऑप्शन डी है तीन दो और चार। तो आप लोग देखेंगे इसमें बगौर के बारे में बोल रहा है, लोटेश्वर के बारे में बोल रहा है, रतनपुर के बारे में बोल रहा है। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा राइट आंसर। इसमें जो हमारा मिला है प्रमाण जो मिले हैं, पशुपालन का प्रमाण मिला है वो आदमगढ़ से भी मिला है, बगौर से भी मिला है और लोटेश्वर से भी प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। वर्ष 2001 में कहाँ पर एक असीमकृत शिशु कपाल प्राप्त हुआ है? ऑप्शन ए है बोरी, ऑप्शन बी है हथनोरा, ऑप्शन सी है लखनिया, ऑप्शन डी है ओदे। गाइस ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि दो तीन एग्जामिनेशंस में इसी क्वेश्चंस को बार बार रिपीट किया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा हो जाएगा ओदे। ओदे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस स्थान से मानव जीवाश्म के अवशेष स्वस्थानीय पुरापाषाणकालीन उपकरणों के साथ मिले हैं? तो ऑप्शन ए है अतिरमपकम, ऑप्शन बी है भीमबेटका, ऑप्शन सी है डिडवाना और ऑप्शन डी है हथनौरा। तो गाइस इसका जो आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का हमारा आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है और D Hathnora is the right answer. Next question की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित किस स्थल से लघु पाषाणिक संदर्भ में एक हाथी दांत का लटकन प्राप्त हुआ है? हाथी दांत का जो लटकन जो प्राप्त हुआ है वो हमारा किस स्थल से हुआ है? ऑप्शन ए है बगौर, ऑप्शन बी है दमदमा, ऑप्शन सी है महदहा और ऑप्शन डी है सराय नाहर राय। तो सेवनटीन नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा गाइस? दमदमा। दमदमा से याद रखना, दमदमा यानी कि हाथी भी एकदम पूरा दमदार होता है ना, तो हाथी का जो हमारा साक्ष्य मिला कहाँ से मिला? वो दमदमा से मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, किस क्षेत्र में उत्खनन से पता चलता है कि वहाँ नवपाषाणिक मानव जमीन में गड्ढा खोदकर रहता था? तो option A Karnataka, option B है असम और ऑप्शन सी है कश्मीर और ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो गाइज इसका जो आंसर हमारा हो जाएगा वो कश्मीर है। कश्मीर के लोग जो नवपाषाणिक मानव थे वो गर्त में रहने का प्रमाण मिलता है, यानी कि वो जमीन में गड्ढे खोदकर रहते थे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्नलिखित में से ताम्रपाषाणिक स्थल से तांबे का प्रयोग का साक्ष्य प्राप्त हुआ है किंतु प्रस्तर उपकरण प्राप्त नहीं हुए, ये किस संस्कृति से हुआ है?
तो ऑप्शन ए है आहार संस्कृति, ऑप्शन बी है गिलून, ऑप्शन सी है कायथा संस्कृति और ऑप्शन डी है नावदा टोली। तो इसका जो आंसर हमारा हो जाएगा क्या हो जाएगा? आहार संस्कृति से हमारा साक्ष्य तांबे का मिलता है, लेकिन उपकरण के साक्ष्य बहुत कम प्राप्त नहीं, ना के बराबर में होते हैं। गाइज क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ये क्वेश्चन लास्ट है, इस सेट का क्वेश्चन लास्ट है, इसलिए आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे और ये हमारा सेट कंप्लीट हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा नौपाषाणिक स्थल कश्मीर में स्थित है? अभी कश्मीर से ही एक क्वेश्चन आया और नेक्स्ट क्वेश्चन भी कश्मीर से ही। ऑप्शन ए है चिरांद, ऑप्शन बी है बुजरहोम, ऑप्शन सी है चौपानी मांडो और ऑप्शन डी है कोल्डी हवा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर होगा बुजरहोम। बुजरहोम मेहरगढ़ ये बहुत फेमस स्थान है, ये आपको सिंधु घाटी के सभ्यता में भी जब पढ़ोगे तो वो बहुत ज़्यादा ये प्लेस आपको देखने को मिलेंगे। गाइस तो आज का हमारा ये सेट कंप्लीट हो चुका है और मैं प्रयास किया हूँ बहुत कम समय में देने के लिए। अब बाकी आप लोग को अगर डिटेल्स अगर देखना है तो आप प्लीज़ वो लेक्चर वाले वीडियो को देख लो जिसमें डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। तो यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो गुरु दक्षिणा के तौर पर आप हमें लाइक they सकते हो, कमेंट कर सकते हो कि आपको सेट ये कैसा लगा और शेयर कर सकते हो, अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करो, सभी को बताओ कि ये सेट है, इंपॉर्टेंट सेट है, आप इसको देख लो, इसी से क्वेश्चंस लगभग रिपीट होते हुए आते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर ज़्यादा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके हमारा सदस्य बने। इसके लिए जो पीडीएफ है वो मैं, आप जब मेल करोगे हमारे पास तो मैं पर्सनली उसको सेंड कर दूंगा। तो गाइज़ आज का क्लास हमारा यहीं पर समाप्त होता है। आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, गुनगुनाते रहिए और अपने पेरेंट्स के साथ में हमेशा बने रहिए और इसी तरह से सेट ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाइए। यही सब सेट से आपका क्वेश्चंस मैच कर जाएंगे और वहाँ पर जब आप टिक करोगे तो जाहिर सी बात है आपका कॉम्पिटिशन निकल जाएगा। तो आपने हमारे इस वीडियो को देखा इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you to all.
Hello friend, my name is Shreya. मेरे प्रणव भैया का चैनल SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.